Good morning my dear children, today in math class, new topic, सीखेंगे आज हमाँ, वो है What comes before? आपने after किया, between किया, आज हमने क्या करना है? Before. After में क्या था जा से? One, after क्या था? Two, for example. इसमें हमने क्या करना है? Two का before, यह लिखना है हमने. Two, before. ठीक है? जैसे after में था, one का after, तो यहां पर जैसे one का before. Zero का before क्या था था? One. तो यहां पर हम क्या करेंगे? One का before लिखेंगे हैं. आज हमने यह चीज सीखनी है, learn करनी है. ओके बिटे? One का before, क्या जाएगा? Zero. Two का before? One. Four का before? Three. इसमें रिखनी होना आप नहीं? Three का before? Two. Six का before? Five. Five का before? Four. Nine का before? Eight. Seven का before? Six. Eight का before? Seven. और 10 का before? Nine. तो आज हमने क्या किया? What comes before? इसकी बेटा अच्छे से प्राक्टिस करनी है अपनी नोट बुक के उपर. सुन्दर, सुन्दर. और एक चीज़ का फिर से यार मैं बात रुपीट कर रही हूँ, कि जो भी आप नमबर लिखते हो, बॉटम लाइन को टच करके ही लिखना है. और इसमें कर्फ्यूज महीं होना, ये विपोर है. इसके अंदर हमने विपोर ही लिखना है. कहीं कई बार बच्चे इसमें त्याग अजरी कर जाते हैं, इसका आफ्टर लिख जाते हैं, जैसे वन का आफ्टर टू होता है, वो लिख जाते हैं, वो नहीं लिखना हमने, वन का बिफोर लिखना है. ओके बाई, थैंक्यू.